तो दोस्तों अगर आपके घर में लोकल Cable tv network का कनेक्शन है तो दोस्तों आपने कहीं ना कहीं बार सुना होगा जो Cable network में Gain होता है, SLOP होता है। दोस्तों क्या आप जानते हैं इसी Gain और SLOP को Cable tv network में क्यों और किस लिए काम पर लिया जाता है? तो अगर आप नहीं जानते तो आज के वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे एकदम ही डिटेल्स में। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहिए, जो वीडियो होगा बहुत ही इंटरेस्टिंग, क्योंकि ये जो है Cable tv network का एक बोल सकते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो पन्ना या जो चैप्टर है। दोस्तों आज के वीडियो में हम इसी को क्लियर करेंगे किस लिए Cable tv network में Gain और SLOP को काम पर लिया जाता है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपंकर, आप देख रहे हैं Electro Koten चैनल को। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बात किया जाए तो Cable tv network में बहुत सी मशीनों का यूज़ किया जाता है। मैं यहाँ पर कुछ मशीनों का नाम बताता हूँ जहाँ पर ऑप्टिकल ट्रांसमीटर है, जहाँ पर इसे सिग्नल भेजने के लिए यूज़ किया जाता है, या इंडोर नोड, आउटडोर नोड या एम्पलीफायर। दोस्तों आप सभी मशीन के ऊपर दो चीज़ आप देख पाएंगे, जो एक है Gain और एक है SLOP. दोस्तों ये जो मैं क्लियर कर देता हूँ, जो इसी चीज़ को स्क्रू ड्राइवर या किसी भी चीज़ से इसे घुमाया जाता है। दोस्तों ये जो है Gain और ये है SLOP. दोस्तों इसको बढ़ाकर जो Gain को कंट्रोल किया जाता है, बढ़ाया जाता है या घटाया जाता है। दोस्तों ये चीज़ हो गया एकदम क्लियर। तो कैसे हम जो Gain को बढ़ाते हैं और सभी मशीनों में जो Cable tv जो netwok की जो सभी मशीनों में आप जो Gain और SLOP को देख पाएंगे। दोस्तों आज से 4-5 साल पीछे चला जाए तो Cable tv network में ये जो सेटअप बॉक्स वगैरह ये नहीं थी। तो तभी क्या होता था, जो एक वायर आती थी जहाँ पर हम अपने Tv के पिछवाड़े में जो लगा देते हैं और जो Tv हमारा जो Picture देना चालू कर देती है, चैनल्स वगैरह आ जाती है। दोस्तों उसी टाइम पर जो ज़्यादा से ज़्यादा 80 से 90 चैनल हुआ करता था। दोस्तों ये जो Gain SLOP क्या करती है, जो यहाँ पर फर्स्ट बैंड या सेकंड बैंड को इसे डिवाइडेड किया जाता है, जो इसी 80 या 90 चैनल को। दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट बैंड आप कह सकते हो जो 1 से 30 तक इसे फर्स्ट बैंड चैनल्स कहा जाता था, और जो 30 से 80 या 90 तक इसे सेकंड बैंड चैनल कहा जाता था। तो ये जगह के हिसाब से डिफरेंट भी हो सकती है ये सेटिंग। कई कई जगह पर जो Gain सामने का जो फर्स्ट बैंड चैनल है उसे कंट्रोल करती है या SLOP कंट्रोल करती है, तो ये डिफरेंट टाइप हो सकती है। दोस्तों यहाँ पर क्या काम करती है, अगर आप मान लो जो Gain सेकेंड बैंड का काम कर रही है और जो SLOP है वो फर्स्ट बैंड चैनल्स पर काम कर रही है, दोस्तों यहाँ पर उसे बैलेंस किया जाता है। अगर आपने देखा होगा जो कई कई बार पुराने दिनों में जो Tv में एक ही प्रॉब्लम था वो है नॉइज़ का प्रॉब्लम। दोस्तों क्या होती है, अगर आज भी आप कोई भी जो एंटेना वगैरह लगाएंगे तो दोस्तों नेशनल Tv का जो चैनल आएगी तो आप वहाँ पर नॉइज़ वगैरह देख सकती है, जो थोड़ा सा Picture को ख़राब करती है, जो नॉइज़ वगैरह छोटी छोटी नॉइज़ आती है।
उसी को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर Gain और SLOP को यूज़ किया जाता था जो पिछले टाइम पर। दोस्तों अभी जो नया सेटअप आ गया, जो बहुत सारे जो सेटअप बॉक्स वगैरह, बहुत सी फन बॉक्स वगैरह लगा दिया गया है, जहाँ पर जो Picture की Quality, साउंड की Quality जो बहुत ही नेक्स्ट Level तक ले गई है। दोस्तों बेसिकली जो पुराने टाइम पर देखा जाए तो एक ही जो प्रॉब्लम था वो है नॉइज़ का प्रॉब्लम। तो Picture में बहुत सारा नॉइज़ आ जाता था। दोस्तों उसी नॉइज़ को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर Gain को या SLOP को यूज़ किया जाता था। तो यहाँ पर Gain क्या करती थे, जो 30 से 80 तक Gain जो नॉइज़ को कंट्रोल करता था, और जो SLOP का ऑप्शन है वो है 1 से 30 तक यहाँ पर नॉइज़ को कंट्रोल करती थी, जो भी चैनल्स वगैरह है यहाँ पर। तो आज के टाइम पर आप अगर देखते हैं जो हमारे सिग्नल वगैरह है वो है डिजिटल में हमारे घर तक आ जाती है। दोस्तों ये Gain SLOP क्या करती है, जो Picture की Quality को कंट्रोल करती है। दोस्तों मैं यहाँ पर सिग्नल के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, सिग्नल की जो बात है वो अलग सी तरह से कंट्रोल होकर आती है। तो यहाँ पर Gain और SLOP क्या करती है, जो आप बेसिक सी बात समझ लीजिए, जो Picture की Quality को कंट्रोल करती है ये Gain और SLOP. तो आज के टाइम पर देखा जाए तो इसी जो Gain और SLOP को जो बैलेंस करने के लिए बहुत सारे मीटर्स वगैरह आ गई है। तो आपको कितना गेन्स या जो कितना SLOP यहाँ पर रखना है उसी मीटर को पहले सेटअप करना होता है। उसके बाद जो वो मीटर आपको बता देगी जो आपको कितना Gain और कितना SLOP आपको यहाँ पर रखना है, तो आपकी जो Picture Quality है वो कंट्रोल में रहेगी। दोस्तों यहाँ पर देखने वाली बात आ जाती है वो है पुराने टाइम पर हमारे जो Picture का एक ही प्रॉब्लम था वो है नॉइज़ आ जाता था, जिसके लिए Gain और SLOP को यूज़ किया जाता है। और दोस्तों आज के टाइम पर भी देखा जाए तो थोड़ा सा अलग तरह के प्रॉब्लम हमारे जो सेटअप बॉक्स वगैरह में आती है, जहाँ पर अगर Quality की बात आ जाती है वहाँ पर जो अगर थोड़ी सी भी इधर उधर हुआ ना, तो आपने कई कई बार देखा होगा जो पुराने सीडी वगैरह आप चलाते हैं तो जो Picture है वो अटक अटक से आती है ना। तो दोस्तों अगर जो Picture की Quality अभी इस टाइम पर ख़राब होगी, जो हमारे सेटअप बॉक्स का टाइम चल रहा है इस टाइम पर अगर ख़राब होगी तो वैसी आपको कुछ दिखाई पड़ेगी या नो सिग्नल दिखा देगी। दोस्तों इसी तरीके से जो हमारे Gain है या SLOP है जो Cable tv network में काम करती है। दोस्तों अगर जो Quality की बात आ जाती है वो कंट्रोल करती है Gain और SLOP, और जो सिग्नल की बात आ जाती है यहाँ पर वो अलग तरह से कंट्रोल होकर आती है। तो दोस्तों यही थी जो Cable tv network की Gain और SLOP सिस्टम के बारे में सारी जानकारी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ जो आपको पूरी की पूरी चीज़ समझ आएगी। दोस्तों अगर नीचे कोई भी सुझाव या कोई भी सवाल है तो इत्मीनान से कमेंट करिए, मैं ज़रूर जवाब दूंगा आप सभी का। तो दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर सकते हैं इसी वीडियो को। और भी नए नए वीडियो ऐसे ही पाने के लिए चैनल को ज़रूर ज़रूर Subcribe कीजिए। तो दोस्तों फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जय हिंद, वंदे मातरम।